वगे के computer generations component characteristics full form input device output device storage device CPU RAM ROM memory इन सभी चीजों को detail में discuss करूँगा इसी एक वीडियो में इसी computer वाले वीडियो में full explanation सबसे पहले computer क्या होता है definition से start कर रहे फिर आगे discuss करें computer is an electronic device computer एक electronic डिवाइस है इसलिए कहा गया है क्योंकि यह इलेक्ट्रिक से चलता है इसे चलाने के लिए आपको क्या करना है बिजली देना पड़ेगा अपने घर का पावर सप्लाई करना होगा कम्प्यूटर के पास वीचिज डिवलाउट बाई चाल्स बैबेज नियर बाई 19 सेंचुरी जो कि चाल्स बैबेज के दुआरा 19 सेंचुरी के आस experi किया गिया था कौन डेबलब किया गिया था देवल यह जो नेम आपको दिख रहा है इस नेम को थोड़ा सा ध्यान इएगा चाल्स Ś fibers exam में यह नेम अक्सर पूछ जाता है computer के mcu वाले question मैं ठीक है तो यह हो गया computer क्या होता अभी computer का function क्या है यानि computer काम कैसे करते क्या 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 काम करता उसे देखो इस टेक it get inputs data from the input devices computer क्या करता input devices से input को लेता हैं यानि keyboard or mouse input device यही होता है इसी से input लेगा store उस input को store करता है and processed input data को process करता है यह process करने के बाद क्या करेगा and produce output आपके output screen में यानि output device में आपको output दे देगा यह simple सा काम होता है अपने computer का figure में सबसे पहले तो इन्पूट लेगा इन्पूट डिवाइस यानि कीबोर्ड माउस से जहां से हम देंगे इन्पूट को यहां पर क्या करेगा प्रोसेस करेगा प्रोसेस यहां पर समझ यह CPU है जो की प्रोसेस कर रहा है प्रोसेस करने के बाद उसी इन्पूट को प्रोसेस करने कैनल के बादा आपकोपूट देगा आपके अपूट स्क्रैन में butterfly में या फिर प्रिंटर में तो यह होगी आपको क्मप्रीटर रका बेसिक देफिनेशन अभी हम आपको computer का fundamental यानि component के बारे में बताने जा रहे हैं फिर आगे कर स्टिस्टीक्स बताएंगे कम पोनेंट क्या होता है computer का वो देखो 2 होता है को ता हडवेर सेकेंड होता है software hardware software क्या होते हैं इन में क्या डिफ्रेंस है इसके उपर एक वीडियो मैंने बनाया है वो वीडियो आपको इसी वीडियो के उपर में आई बटन में मिल जाएगा hardware वो component होता है computer का जिसे आप टच कर सकते यानि physical component सबसे पहला होता है इन पूट डिवाइस इन पूट डिवाइस मतलब कीबोर्ड माउस सेकेंड होता आप डिवाइस यानि आपका मोनीटर प्रिंटर यह सभी आप डिवाइस जहां से आप पूट आता है इस्टोरेज डिवाइस जहां पर अपने डेटा को डेटा नाहीं होता है यह सब पूच हैं सब कुछ है कंप्यूठ के लिए इसके बारे में टिल में discuss कर रहें फिलाल यहां पर software को देखिए second component होता अपना computer का software भी दो पार्ट में एक होता application software जिसे यूजर के लिए बना जाता है जैसे MS Office सेकेंड होता है system software जो कि system के लिए बना जाता है system में यूज किया जाता है जैसे Windows अपरेटिंग system Linux यह सबी चीजे तो अभी हम आपको केरेस्टिस्टिक्स बता रहें component होगे आपना उसके बाद full form जेनरेशन भी डिसकस करेंगे अभी देखें यहां हम आपको बता रहें characteristics of computer यानि computer का विशेष्टा क्या है जब आप computer system use करते होंगे तो आपने notice किया होगा सबसे पहला होता है speed computer का बहुत ज्यादा होता है आपने notice किया होगा जब आप कोई काम देते होगे तो बहुत जल्दी यह करके दे देगा आपको सेकेंड होता है accuracy computer अपने result को लेके बहुत ज्यादा accurate रहता है यानि एकदम 100% वह correct result देता है कोई wrong output नहीं देगा यह थर्ड होता है अपना storage computer large amount of information या फिदेटा को इस्टोर करके रख सकता है इसकी memory बहुत ज्यादा होती है TV में होती है आज कल तो ठीक है terabyte फोर्थ होता है quick decision computer का decision लेने का capacity है वह बहुत ज्यादा होता है मालीजे आपका data computer के किसी भी पार्ट में रखा हो आप एक बार computer के search बार में search कर दो वह कहीं न कहीं से उठा के एक second में आपको वह data provide कर देगा लास्ट देखो जो कि बहुत ज्यादा important है repeated capability आप अगर एक इंसान को एकी काम को 1000 बार करने के लिए दोगे तो वह क्या करेगा बोर हो जाएगा उसका speed कम हो जाएगा और वह सकता है वह गलत काम कर दे ठीक है उसका काम जो राइट ना हो लेकिन computer में सब नहीं होता वह क्या करेगा repeated काम को उसी speed से उसी accuracy के साथ repeated time तक बिना बोर हुए करके दे देता है command पर काम करता है ना computer इसलिए अभी full form देखो computer का जो की exam के लिए बहुत important है या फिर कोई पूछ भी सकता आप से कॉमनली ओप्रेटिंग मसीन प्रपोजली यूजड फॉर टेक्नोलोजी एंड एजुकेशनल रिसर्च टेक्नोलोजी और एजुकेशनल रिसर्च के लिए जो ज्यादा तर यूज होने वाला मसीन है वो होता है computer जो की आपको इसके चल्च मेस्ट्राइब फ्रोसेसिंग यूनेट ू कि राहन रा मोलता मेमरी इसका फुल्पोम होता या रैंडsome ये क्सि मेरी कि रोम क्या अधार रोम भी एक मेमरी रोम होता में डिवाइड किया गया है अलग अलग ओप्रेशन के लिए पहला होता है एल यू अरिथमेटिक लोजिक यूनिट अगर आपको कोई मैथेमेटिकल टास्क परफॉर्म कराना हो एडिशन सब्ट्रैक्शन मल्टिप्लिकेशन या फिर दो नंबर को कंपियर करना हो तब वह काम आपका यू करेगा सी यू का फुल फॉर्म होता है कंट्रोल यूनिट कंप्यूटर में जितना भी काम होता है उसको यह सी यू कंट् और रिलीश किये गए थे उसके बारे में आपको चले डिकस कर रहे है अभी आप यहाँ पे मेमरी देखो तो सबसे पहला देखो हांथ डीस्क है एच डीडी का मतलब होता है हाब डिस्क ड्राइब कि सेकंड्री मेमरी का अपना एक्जाम्पल है फजिखंड देखो रैम एक आप इस्टोरेज प्रोवाइड करता है पेंटराइब भी आप लिख सकते हूं सेखेंडरी मेमरी के लिए जो की बाहर से यूज करते हैं लोग यूज करने के ठीकिन इसके ऊपर भी मैंने computer memory को पर एक वीडियो बनाया है वो वीडियो का link में description में आपको नीचे दे दूँगा अभी generations देखो जो कि बहुत ज्यादा important है computer अगर आप पढ़ते हो तो generation आपको जरूर आना चाहिए पहला होता है first generation, first generation के लिए core element में vacuum tube technology use किया गया था और इसे 1946 में release किया गया था, first generation हो गया, second generation computer का है transistor core element use किया गया था यानि transistor technology था 1959 अभी आप यह मत बुलना कि first generation कहां से कहां तक था 1946 से obviously 1959 तक रहा होगा क्योंकि second जब तक नहीं यहां तक तो वही रहा होगा अभी third क्या हो रहा, third generation में use किया गया है integrated circuits core element था जो कि 1965 में release किया गया था, fourth generation computer में large scale integrated circuits को use किया गया था core element के तोर पे technology के तोर पे इसे 1971 में release किया गया था और यह 1985 तक था, उसके बाद अभी fifth generation चल रहा है जो कि onwards है, अभी इस पे काम चल रहा है 1985 से यही अभी तक है, तो computer बहुत ही important होता है आज के real life के हिसाब से भी आपको बता दो कि आप अपना जो smart phone भी android phone भी जो use करते हो